नमस्कार दोस्तों मैं अलुपदास गलाम कृष्णगर जीला बलरामपूर 36 गर से आज हम आए हैं और बक्री पालक के पास वीडियो कभर करने के लिए देखिए हमारे पास बक्री पालक यहां पर है जो बक्रियों को बुलाने का बहुत ही खुशूरत टेकनीक है उनका बुल करने का बहुत ही खुशूरत है सभी बक्री एक जगा आ जाएंगे उनके बुलाने के इनसे हम बात्चीत करेंगे इनका पुरा परिच्या लेंगे कितना बक्री है कपसे बक्री पालन कर रहे हैं और प्योर देशी नसल का जो बक्री है वो बक्री है इनके पास आप देख प आज हम पहली बार उनसे मेल रहे हैं, तो हमारे चाणडा जी बैठे हैं में नीचे में, तो चाचा ये बताए कि आप बखरी पालन कब से कर रहें, कितना साल हो गया? बहुत साल आप टांगा होंगा लाठी उठी लेके एक एप बताईे आप बैठे बैठे आप से बात करते हैं आप बकरी पालान कीतना साल से कर रहे हैं लग भाग 15 स्वलाद चली उसका तो जान करें लेंगे यह बताए आपकी इस गाउं से हैं क्या काम करते हैं क्या नाम है गाउं का नाम जल्पी ग्राम जल्पी और जीला ग्राम बल्रामपूर ने गाउं जल्पी है जीला बल्रामपूर सब चीज आपका तसिल वसिल सब चीज टोटल बल्रामपूर है ना कि आप बखरी टॉफ साल हो गया तो आप कितना बकरी आपने शुरु आफ नच कि पाफ है था तो मर गया उसका बच्च अपर है फिर्च छ नंग तो तो टोल कितना इतना बक्री रखे रखे खेत खार कितना है आपका जगाजमिन नहीं है जगाजमिन नहीं है आजेने दिक शहान नहीं है तो जो खेती बाड़िया जैसे धान वगे रहा सब जीव जी धर कुछ कुछ करते हैं के इस तरी मोनी तरह भी करता है घर में पानी का सातन हो दन है नहीं है लुप्रा खुड़ है बर तो यह बताये कि साल भर में आप जैसे धान वन लगाते हैं व कि यह पर तो इतना 20 उपक्री है और काफी समय होगा आपका बख्री पालवन करते हैं यह बताइए कि साल में आप कितना का मख्री बेचते हैं यह ग्राइक आइंगे उसी आप बेचेंगे कितना दिन हुआ है अच्छा दिसमबर में चुभीस हजार के बेचे हैं तो इसको क्या बक्री को बेचे हैं बक्रा बेचे हैं तो अभी और इस साल के बाद अब फिर कब बेचेंगे कि अब नहीं बचाएगा बगले साल बचाएगा ठीक ना तो जुब जैसे बच्चों चे बड़े हो जाएंगे उसके बाद फिर आप उसको बेचेंगे तो यह बताई उसके आप बोल रहे हैं कि आप तो इलाज उलाज नहीं करते हैं तो बख्री का कोच बीमारी हो जाता तो क अपने से लगाते हैं डाक्टर को नहीं बुलाने के कारण डाक्टर बुलाने साता है कि नहीं करेगा उसलिए अपना ब्यवस्ता खुद रख लिया ना अपने बस्ता चली इनका बकरी को हम थोड़ा सा करीब से एक बार दिखाते हैं चाचा जी से हम बहुत समय बात किये इनसे बात करके बहुत ही अच्छा लगा अच्छा जानकारी दिये हमें और इनसे पूछेंगे कि कोई देसी जरीबुटी और जुगार उगार जानते हैं क् पर देसी बकरी है इनका दानखेत में चर रहा हैं आज हम धानखेत में घूम घूम के सभी जो बकरी चर वहा है बकरी पाला के सभी का हम वीडियो कबर कर रहे हैं घर से सभी दूर आ गया देख़िए बकरी खाते-खाते आप रेष्ट करने लगी बैठ गया है यहाँ पर प्योर देशी बकरी इसे आप बोल सकते हैं आप जहां ले जाएंगे वहाँ यह आनि कि जाने का बात सेठ हो जाते हैं काफी सुंदर-सुंदर बकरी है इनका और यहाँ का जो न भैस भी है दूर में चाचा जी का ही है भैस भैस भी कितना रखें उनसे बातचीत करेंगे काफी बड़ा-बड़ा भैस है इनके पास यह बताईए कि जैसे आप देशी जुगार कुछ जानते हैं बक्रियों को कोछ हो जाता है उसका पतला टटी उठी हो जाता है को पती जड़ी बुटी तब नहीं रखें तो बताई तो कौन सा क्या जड़ी बुटी को चिला जो लगा जा ड़ी बुटी नहीं ऑंग्री जी क्या बोलते हैं और चराने में बरसाद समय दिकत होता है कैसे क्या होता है कि नहीं होता है आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट शेयर स्थक्राइब करें ना भूले साथ हें इकन को दबाना ना भूले आप सभी हमारे चैनल को देखते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार थैंक यू